आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, बहुत तेजी से ऊपर चढ़े हैं दोनों स्टेक, क्यों अब नीचे आ रहे हैं उसका व्याख्या किया जाएगा और साथ ही साथ में आपको बताया जाएगा कि ये जो गिर रहे हैं ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपको दोबारा से एंटर करने के लिए, पर क्या है सही लेवल, आइए विश्लेषण करते हैं। गिरना लाजमी था क्योंकि आरएसआई बहुत ज्यादा बढ़ चुका था और साथ ही साथ में इतना ज्यादा ओवरबोर्ड जोन होना कोई अच्छी बात नहीं है स्टॉक के लिए। Please consult financial advisor before investing in trading. अब अगर हम सबसे पहले बात करें तो जो हमारे पास RCF की बात है, देखिए हिंदुस्तान में अगर खेती की बात की जाए तो नंबर वन एम्प्लॉयर है फार्मिंग। उसमें चाहे आप ऑर्गेनाइज सेक्टर मिलाएं चाहे अनऑर्गेनाइज सेक्टर मिलाएं, सब में मिलाकर नंबर वन खेती है। और हमारे घर में खाना इसके खेती के माध्यम से ही आता है। जो आपके घर में दाल चावल बनते हैं वो किसान की कड़ी मेहनत से आते हैं। तो उसके लिए अगर उनको इस तरह का कुछ फर्टिलाइजर मिले जिससे आगे राहत मिलेगी उनको सब्सिडी की तरह से, तो वो उनके लिए अच्छी बात मानी जाएगी। तो इस सब के चलते हुए shares of fertiliser company extend rallies, उन्होंने बहुत तेजी से रैली की थी और कुछ स्टॉक तो इवन 68% तक ऊपर चले गए थे यहां पर। और पर्टिकुलरली RCF राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर की इक्रा एजेंसी ने उसकी रेटिंग कंफर्म की है। They have changed outlook to positive from stable, जिसकी वजह से उसने अपना 52 वीक हाई भी बनाया था यहां पर। तो इस हिसाब से ये कंपनी बहुत बढ़िया है, आगे आने वाले समय में पॉजिटिव आउटलुक है। और साथ ही साथ में जो इनको सब्सिडरी मिल रही है, सब्सिडी जो अनाउंस की गई थी बजट में, पॉजिटिव फैक्टर है additional subsidiary announced under the Atmanirbhar Bharat package 3.0। तो इस सब के चलते हुए सब्सिडरी जब बढ़ेगी तो ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग और interest cost subsequently strengthen the debt coverage matrix. तो इससे इक्रा की रेटिंग ने रैशनल बताया है कि ये क्यों बढ़ाया है। अब ये इतना तेजी से बढ़ चुका था कि इसको गिरना थोड़ा सा कंसोलिडेशन माना जाएगा। यहीं पर देखिए पंजाब में भी हमारे यहाँ बहुत ज्यादा फार्मिंग की जाती है और गेहूं सबसे ज्यादा हमारा अगर प्रोड्यूस होता है तो पंजाब और एमपी और यूपी में प्रोड्यूस होता है। इसके चलते हुए यहां पर भी बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर्स की जरूरत पड़ती है। तो इस हिसाब से ये भी जो सब्सिडरी पैकेज है under this scheme has been a really really good booster for RFC, जिसके चलते हुए ये आगे आने वाले समय में इन्होंने बताया है is in discussion with Department of Fertilizer for considering minimum fixed 2300 per metric ton and any resolution in favor of the company would further strengthen in profitability and liquidity position, जो कि एक बढ़िया वैल्यू प्रोपोजिशन बनेगा इसका। यहां पर operating profit registered by industrial chemical segment in 9 month 2021 के साथ में। तो ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ओनिंग तो बेटर एनर्जी है, साथ साथ में नेचुरल गैस प्राइस है जो कि एक बहुत बढ़िया इनके लिए वैल्यू प्रोपोजिशन बन रही है यहां पर। पर अब देखिए दोस्तों, मार्केट में गिरावट चढ़ावट आती है। अगर हम यहां पर RCF का भाव देखें तो देखिए Bollinger band, one of our favourite indicator, ये बता देता है दो कैंडल, पूरी कैंडल बाहर बनना एक सबसे पहला खतरे के घंटे। उसके बाद देखिए आज इसने जो हाई बनाया है ऑलमोस्ट सौ, एक, एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, वहां से प्रेशर आया है और बंद होते होते 89 पर बंद हुआ है। तो देखिए बहुत बड़ा इसने रिवर्स मारा है, 100 के भाव ये खुला 97 के आसपास और वहां से थोड़ा सावधान रहिए दोस्तों, इतने हाई लेवल पर बुलिंजर बैंड मना कर रहा है यहां पर खरीदने के लिए, तो ऐसे आंख बंद करके मत खरीदना इसको। अच्छा शेयर है, अच्छी न्यूज है, बट लेवल भी आपको देखने हैं। मैकडी ने क्लियर कट बाय सिग्नल दिया है, पर अगर अब ये रिट्रेस कर रहा है तो क्या होंगे इसके लेवल, वो हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे यहां पर चार्ट के माध्यम से। तो देखिए ये इसका हाई है और जो इसने यहां पर रैली शुरू की थी वो ये रैली शुरू की थी, तो इसके हाई से इसकी रैली तक का जो सबसे पहला सपोर्ट बनेगा वो रहेगा 82 का, जो कि आज ऑलमोस्ट इसने 83 के आसपास इसको टच करके यहां से गया है। अगर किसी वजह से क्लोजिंग बेसिस पर ये 83 के आसपास या उससे नीचे टूटता है तो नेक्स्ट माइनर सपोर्ट रहेगा 77 का और उसके बाद में नेक्स्ट मेजर सपोर्ट 71 का। हमारी दर्शकों से निवेदन है कि जब भी स्टॉक एक मोमेंटम के साथ ऊपर जा रहा है थोड़ा देर वेट कीजिए patiently, let it cool off. जैसे अगर आप समझिए, अगर आप खुद से सीढ़ियां चढ़ना चाहते हैं अपने चार मंजिले मकान की, हो सकता है आप में बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है, आप चारों मंजिल एक साथ चढ़ जाएं, पर जो हमारी उम्र के लोग हैं उनको थोड़ा सस्ताना पड़ता है। पहले जाएंगे, दूसरी मंजिल पे जाएंगे, थोड़ा सस्ताएंगे, पानी पिएंगे, फिर उसके बाद आगे की दो मंजिल चढ़ेंगे। तो वो कंसोलिडेशन फेज बहुत अच्छा होता है स्टॉक के लिए। अब यहां से अगर देखें तो देखिए इसका भाव तिरपन से ऑलमोस्ट डबल कह सकते हैं, एक तरह को सौ रुपए तक चला गया है महज छह दिनों के अंदर। ये हजम होने वाली बात नहीं है दोस्तों, ये इसको आपको थोड़ा समझना है। तो इससे कंसोलिडेशन होना एक अच्छा साइन है। पहला सपोर्ट जो इसका बनेगा हमारे हिसाब से, जो शॉर्ट टर्म सपोर्ट है वो है 77 के आसपास। अगर ये टूटता है तो फिर 71 के आसपास ये आ सकता है। ये दोनों लेवल आपके चार्ट पर मार्क होने चाहिए। अब हम चलकर बात करते हैं यहां पर चैनल का हमारा फाइव बाय फाइव रूल। दोस्तों इन्वेस्टमेंट रूल है, आप हमेशा ध्यान रखिए, अलग-अलग कंपनी में निवेश कीजिए और मैक्सिमम पांच परसेंट आपको अपने इसमें निवेश करना है। अब अगर हम यहां पर देखें कि क्या है आउटलुक यहां पर इन कंपनी का, तो आउटलुक दोनों में अच्छा है। अब जरा उससे पहले हम यहां पर Deepak Fertilisers की बात करें। देखिए जो एग्रीकल्चर स्टॉक है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जब बोलना शुरू किया है step about taken for sector in this year union budget, उनके चलते हुए सारे स्टॉक काफी तेजी से ऊपर बढ़ गए हैं। Deepak fertiliser and petrochemical stock to gain 4.2% national stock fertiliser, और यह भी एक ओवरबोर्ड जोन में आ चुका है यहां पर, जिसकी वजह से इसको थोड़ा सा नीचे आने के लिए दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Consolidation India need post harvesting resolution और food processing revolution, value addition in this twenty first century. और ये यहां पर लग रहा है कि खेती में बड़ा अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे हमारे किसान भाइयों की पैदावार बढ़े, तो उस हिसाब से ये एक बढ़िया वैल्यू प्रपोजिशन बन रही है। दोनों का आउटलुक बहुत जबरदस्त है हमारे हिसाब से, बहुत बुलिश व्यू है हमारा। और टारगेट अगर हम बात करें तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आर यहां पर Deepak Fertilisers की जरा देखते हैं। उससे पहले अगर आज का मार्केट का देखें तो मार्केट आज काफी अच्छा गया, सुबह तेजी का रुख था, उसके बाद दोपहर तक मंदा रहा, उसके बाद दोपहर के बाद में यहां दो बजे के बाद काफी तेजी से इन्होंने रिकवरी दिखाई है और पैंतीस हजार पांच सौ के आसपास आपका बैंक निफ्टी फ्यूचर पहुंच चुका है। अब अगर हम यहां पर देखें, देखिए सुपर ट्रेंड के बेसिस पर इसका जो सपोर्ट बनता है 165 का बनता है। इसने आज रिवर्सल मारा है यहां पर 211 से बंद होकर 205 पर। आरएसआई का लेवल 80 पहुंच गया था, जो कि एक पॉइजन की तरह से काम करता है स्टॉक में। आप पीछे का चार्ट भी देख लीजिए, देखिए दोस्तों स्टॉक में यहां से आरएसआई पहुंच गया एक सौ अड़सठ से, और देखिए उसके बाद आपको दोबारा खरीदने का मौका मिला है 145 के आसपास, और फिर इसने यहां पर अपना थोड़ा टाइम कंसोलिडेशन किया, फिर ब्रेकआउट दिखाया, फिर यहां से इसने ऊपर जाना शुरू किया। तो ऐसे स्टॉक होता है जो आपको ओवरबोर्ड जोन में नहीं खरीदना चाहिए, ये हमारी आपके लिए सलाह है। अब यहां से नीचे आएगा तो 175 से 165 का रेंज है, जो कि एक बढ़िया सपोर्ट डिमांड जोन कह सकते हैं इसको। 175 के आसपास आप यहां से खरीदना शुरू कर सकते हैं स्टॉक को। थोड़ा सा कंसोलिडेशन होने दीजिए, आरएसआई को थोड़ा कूल ऑफ होने दीजिए, तब जाकर आप खरीदिएगा। तो अब अगर हम बात करें यहां पर हमारे इसके टारगेट के लिए, तो देखिए दोस्तों अगर हम बात करते हैं नेशनल, यहां पर दो दोनों स्टॉक के बारे बात करेंगे हम लोग। आपने सबसे पहले अगर हम बात करें Deepak Fertilisers की, तो Deepak Fertilisers का हमारा लॉन्ग टर्म का चार्ट पांच सौ रुपए का है आने वाले दो साल के अंदर। तो थोड़ा एग्रेसिव टारगेट है, इसको थोड़ा सा अपने पोर्टफोलियो में जरूर बना के रखिएगा। और RCF राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर, इसका टारगेट आने वाले समय में तीन सौ रुपए का है ढाई साल के अंदर। तो दोनों का टारगेट आप अपने पास रखिए, ये आगे आने वाले समय में आपको मल्टी बैगर की तरह से स्टॉक बन के देगा। अगर कोई कमेंट है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में डालना। और ये ओवरबोर्ड जोन होने के प्राइमरी रीजन की वजह से यहां पर थोड़ा कंसोलिडेशन होगा, जो कि एक अच्छा साइन माना जाएगा स्टॉक के लिए। दोस्तों अगर आप हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं, ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, उसके लिए आप हमारे दो प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही साथ में आपको दो हफ्ते या एक हफ्ता हमारे साथ एग्जैक्ट ट्रेड करने का मौका मिलेगा। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद।